गेमिंग सिर्फ ऑनलाइन गेम्स तक लिमिटेड नहीं है। आई थिंक ये टाइम आ गया है कि हम इस परसेप्शन को इंडिया में चेंज करें, और अगर हम ये परसेप्शन चेंज करेंगे तभी इंडिया में हम एक बेटर गेमिंग कम्युनिटी बना पाएंगे। चलिए इस बारे में एक डिटेल वीडियो में आपसे बाद में बात करूंगा। Let's talk about 12 minutes now. Just so you know, आप जो भी गेम प्ले इस रिव्यू में देखेंगे वो बिल्कुल स्पॉइलर फ्री होगा एंड मैंने अपना बेस्ट ट्राई किया है मैं कि मैं कोई भी इंपॉर्टेंट मोमेंट आपको शो ना करूं। मैं और मेरे दोस्त हमेशा से इंडी गेम्स के काफ़ी बड़े फ़ैन रहे हैं एंड मेरे हिसाब से सबसे ज़्यादा जो इनोवेशन गेमिंग में होता है वो इंडी स्टूडियोज़ ही करते हैं। बड़ी कंपनीज बस उन आइडियाज़ को अडेप्ट करती हैं एंड रिफाइन करके अपने ट्रिपल ए टाइटल्स में डाल देती हैं। ऐसा ही एक गेम है 12 Minutes. मैं ये नहीं कहूँगा कि ये एक एक्सेप्शनल गेम है या इसने कुछ भी ग्राउंड ब्रेकिंग किया है या ये अपने टाइप का एक इकलौता गेम है, बट 12 Minutes ने इंटरैक्टिव गेम्स जॉनरा को एक नया एंगल दिया है। सो व्हाट इज़ 12 Minutes? ये एक top down interactive thriller game है जिसमें हमारा प्रोटैगनिस्ट एक टाइम लूप में फंसा हुआ है। आपको डिफरेंट डिसीजंस लेके गेम के एंड तक पहुंचना है, just like that Tom Cruise's movie Edge of Tomorrow. आप इसको हेडीज़ या फिर पी एस फाइव के रिटर्नल से भी कंपेयर कर सकते हैं, जिसमें जितनी बार भी आप एक लूप कंप्लीट करेंगे आपके पास स्टोरी से रिलेटेड कुछ नई इन्फॉर्मेशन आती जाएगी जिसको आप यूज़ करके स्टोरी को आगे प्रोग्रेस कर सकते हैं। चलिए अब बात करते हैं इस गेम के कुछ सबसे इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट्स के बारे में, जो कि हैं game play, acting, story and price. Its game play is very simplistic. Controls में आपको लेफ्ट क्लिक करना है टू मूव, आइटम्स को ड्रैग एंड ड्रॉप करना है। इसके अलावा इस गेम में और कोई भी कंट्रोल्स नहीं है, आपको Keyboard पे कुछ भी प्रेस नहीं करना है, सारा काम आप एक सिर्फ Mouse से कर सकते हैं। ग्राफिक्स वाइज गेम ठीक है, कभी-कभी आप फ्रस्ट्रेट हो सकते हैं कुछ चीज़ों से, but most of the time things are smooth. रही बात गेम लेंथ की, तो आप इस गेम को आराम से 4 से 7 घंटे में कंप्लीट कर सकते हैं। ये गेम थोड़ा रिपेटिटिव है, कभी-कभी सेम चीज़ें ट्राई कर करके आपका दिमाग ख़राब हो सकता है। एंड अगर आप स्टोरी के लिए गेम नहीं खेलते हैं तो चांसेस हैं आप बीच में ये गेम छोड़ देंगे, क्योंकि थर्ड एक्ट में अगर आप सेम चीज़ एक स्पेसिफिक ऑर्डर में ना करें तो आपके पास कोई चारा नहीं रहता but to start another loop. मैंने तो एक दो बार सुसाइड भी किया था just because I forgot to do one step. Game की स्टोरी काफ़ी सही है, ये आपको अपने ट्विस्ट एंड टर्न्स के साथ बांधे रखती है, बट जैसे ही आपको कुछ चीज़ें गेम के बारे में पता चल जाएंगी आपका इंटरेस्ट इस गेम से हट सकता है। हाउएवर मेरे केस में ऐसा नहीं हुआ। अब बात करते हैं एक्टिंग के बारे में, जो इस गेम का आप बोल सकते हैं कि एक हाईलाइट फीचर है। इस गेम को बहुत ही छोटे स्टूडियो ने बनाया है, इसके बजाय they hired 3 great actors to do voice acting. Game के प्रोटैगनिस्ट या फिर जिस कैरेक्टर को आप हैंडल करेंगे उसकी आवाज़ दी है JamesMcavoy ने।
उनकी वाइफ की आवाज़ DaisyRidley ने दी है, जिसको आप स्टार वॉर्स में रे के नाम से भी जानते हैं। और गेम के एंटेगनिस्ट की आवाज़ दी है WillemDafoe ने, जो मेरे कुछ फेवरेट एक्टर्स में से हैं। तो इन शॉर्ट गेम की वॉइस एक्टिंग परफेक्ट है। अब आती है गेम की प्राइस। ये गेम आपको सिक्स हंड्रेड रुपीज़ का पड़ जाएगा स्टीम पे, जो कि मैं कहूँगा इस गेम के लिए थोड़ा सा ज़्यादा है। तो मेरे हिसाब से आपको ये गेम सेल पे उठाना चाहिए जब ये 250 एंड 300 की रेंज में आ जाए। या फिर अगर आपको ये गेम अभी ही खेलना है तो आप एक्सबॉक्स का गेम पास ले लीजिए, उसमें ये गेम अभी फ्री चल रहा है। प्लस आपको एक महीने का एक्सबॉक्स पास का सब्सक्रिप्शन मिलता है जिसमें आप और भी गेम्स खेल सकते हैं। और मैं इस गेम का गेम प्ले बहुत ही जल्द पूरा अपलोड करने वाला हूँ, so keep an eye out for that. And don't forget to like this video and subscribe my channel.